आज की PHYSICS की इस क्लास में, जो कि 12th बोर्ड की क्लास है, 2 और 3 मार्क्स के लिए एक numerical देखेंगे और यह numerical capacitor से रिलेटेड है। ठीक है, numerical आसान है क्योंकि यह 2 मार्क्स का आना है और डिस्क्रिप्टिव टाइप के लिए है और ऑब्जेक्टिव टाइप में भी यह क्वेश्चन 1 मार्क में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो देर ना करते हुए क्वेश्चन पर सीधे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, a capacitor of capacitance 12 microfarad is charged up to 200 volt, calculate the energy stored in it. मतलब एक capacitor है जिसकी कैपेसिटेंस कितनी है, 12 माइक्रोफैरड है। ठीक है, और इसे कितने वोल्ट तक चार्ज किया गया है, 200 वोल्ट तक। तो हमको क्या निकालना है, एनर्जी कैलकुलेट करनी है। क्या करनी है, एनर्जी कैलकुलेट करनी है। ठीक है, क्वेश्चन को जब भी हम पढ़ें, PHYSICS numerical हो या कोई और numerical हो, क्वेश्चन पढ़ते समय सबसे पहले हमें उनमें जो न्यूमेरिक वैल्यू है उनको एक बार देख देख करके उनको PHYSICS के नोटेशन के फॉर्म में लिखना चाहिए। सेकेंड स्टेप होना चाहिए कि हम सभी न्यूमेरिकल्स वैल्यू की यूनिट चेक करें, सबकी यूनिट एक जैसी होना चाहिए, मीन्स एक ही सिस्टम में होना चाहिए, एसआई में या सीजीएस में। इसके बाद हम लिखें हमको फाइंड क्या करना है वो लिख लिया जाए। अब अननोन और नोन, मतलब जो हमको दिया गया है वो नोन है और जो निकालना है वो क्या है, अननोन है। तो relation between unknown and known के बारे में सोचें, मीन्स एक फार्मूला सोचें जिसमें आपकी अननोन क्वांटिटी और नोन क्वांटिटी दोनों होना चाहिए। अगर दोनों हैं तो हम नोन वाली वैल्यूज पुट करेंगे और अननोन को फाइंड कर लेंगे। क्लियर है? तो देर ना करते हुए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए अपने इस क्वेश्चन में क्या-क्या दिया गया है, सबसे पहले हम वो लिख लें। ये देखिए गिवन कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस का मतलब होता है हमारे पास सी की वैल्यू है, C is equal to 12 microfarad. ठीक है, इसके बाद अप टू 200 वोल्ट, वोल्ट का मतलब है ये पोटेंशियल डिफरेंस या voltage, means V is equal to कितना है, 200 वोल्ट।
अब हमको निकालना है एनर्जी। एनर्जी मतलब इसकी एनर्जी यू से लिखी जाती है या चाहे तो ई भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, U is equal to question mark बना दिया हमने। अब हमको सोचना चाहिए relation between known and unknown, मतलब एक ऐसा फार्मूला जिसमें सी भी आए, वी भी आए और यू भी आए। ठीक है, तो आप अपनी मेमोरी पर जोर डालेंगे तो यह फार्मूला तुरंत ही याद आएगा कि एनर्जी ऑफ capacitor क्या होती है, U is equal to half C V square. ठीक है, इसके तीन अलग-अलग फॉर्म हो सकते हैं, इसके बारे में साइड में हम लिख के बतलाते हैं। ये है U is equal to half C V square. अब आपको पता है कि C is equal to Q upon V होता है। ठीक है, आपको अगर यहां पर V को रिप्लेस करना है Q से, तो क्या कर देंगे, V is equal to Q upon C। तो यही फार्मूला कैसा बन जाएगा, वन अपॉन, यहां पर देखें कितना हो जाएगा, Q अपॉन C का होल स्क्वायर, मीन्स ये हो जाएगा Q स्क्वायर और एक C कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा, Q स्क्वायर अपॉन C आ जाएगा। ठीक है, अब देखें अगर आपको यहां पर एक फॉर्म और लिखना हो तो क्या लिख सकते हैं, यहां पर C की ही वैल्यू लगा दी जाएगा, वन बाई टू कितना हो जाएगा देखें, Q upon V into V square, तो कितना आ जाएगा, वन बाई टू, V से V कैंसिल हो जाएगा और ये Q भी हो जाएगा। मतलब हमारे पास capacitor के एनर्जी वाले थ्री अवेलेबल फार्मूले हैं। कौन कौन से, half C V square, half Q square upon C और थर्ड है हाफ क्यू वी। ठीक है, आपके numerical में कौन सा क्वेश्चन, कौन सा फार्मूला फिट हो रहा है वो यूज कर लें। ठीक है, अपने वाले में C, V और U है, मतलब ये फर्स्ट वाला ही यूज होगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं एनर्जी ऑफ capacitor या stored energy, stored energy U is equal to half C V square. Value लगाएंगे, C की वैल्यू कितनी है, यूनिट चेक करने को बोला गया है। सबसे पहले हमें यूनिट चेक करना चाहिए। यहां पर देखें वैल्यू यहां लगाने के पहले यूनिट जरूर चेक कर लें। यहां कितना लिखा है, 12 माइक्रोफैराड। कोई माइक्रो कोई यूनिट नहीं है, ये तो वैल्यू होती है, इसको हम तुरंत ही कन्वर्ट करेंगे। 1 माइक्रो का मतलब होता है टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो इसकी वास्तविक वैल्यू कितनी होगी, ट्वेल्व इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स फेरड, ठीक है। अब ये वैल्यू हम लगा सकते हैं, ये देखिए आएगा twelve into ten power minus six, और वी की वैल्यू कितनी है, ये है 200 वोल्ट, ये स्क्वायर कर दिया। इसको कट करिए, सिंप्लीफाई करिए, यहां कितना आ जाएगा फोर इंटू टेन पावर फोर, देख रहे हैं डबल जीरो है तो फोर जीरो हो जाएंगे, और यहाँ टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, फोर इंटू सिक्स कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर इंटू, अब यहां पर हमारे पास फोर जीरो आएंगे तो फोर जीरो से इनको हटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ये देखिए टेन की पावर माइनस टू इतने जूल, ठीक है। ये अगर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना हो आपको तो इसको लिख सकते हैं 2.4 इंटू टेन पावर कितना करेंगे, 2.4 मतलब क्या करना पड़ेगा अपन को, माइनस वन, ठीक है, इतने, इतने जूल। अगर आपको यही वैल्यू एग्जाम में इलेक्ट्रॉन वोल्ट के में पूछ ली जाए तो आप क्या करेंगे, इस वाली वैल्यू में 1.6 इंटू टेन पावर माइनस नाइनटीन जूल से इसको डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए तब, और अगर नहीं पूछा गया है तो फिर यही लिखेंगे। आप इसको चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं पॉइंट टू फोर जूल, डायरेक्ट ऐसा भी आंसर दे सकते हैं, ठीक है। टेन की पावर माइनस टू मतलब वन अपॉन हंड्रेड, हंड्रेड से डिवाइड किए तो जीरो पॉइंट टू फोर जूल आ जाएगा, ठीक है। तो देखा ये कितना आसान सा क्वेश्चन है। यही क्वेश्चन एग्जाम में अगर आ जाए तो कई बार स्टूडेंट क्या करता है, ये वाली गलती कर देता है, यहाँ पर माइक्रो की वैल्यू न लगा के डायरेक्ट 12 की वैल्यू लग, 12 लिख देता है यहाँ पर सी की वैल्यू, और ये वाली वैल्यू फिर उसकी नहीं आती है। यहाँ पर कितना आ जाता है, टेन की पावर फोर आने लग जाता है, मतलब बहुत ज्यादा एनर्जी आती है, ठीक है। तो क्लियर है। तो आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में ऐसा ही कोई और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आएंगे।